दोस्तों, आप सभी को मेरे ब्लॉग पे स्वागत है। आज ना मैं एक ऐसी बात बताने जा रहा हूँ जो मेरे सामने हुआ, एक घटना घट गया जो मैं आज बताने वाला हूँ। एक सवारी कहीं से आया और दूसरा rickshaw वाला ला रहा था उस सवारी को, ला रहा था मतलब लाया। तो जहाँ पे मैं खड़ा था ना, वो सवारी आके वहीं पर उतरा, क्योंकि मैं वहाँ दूसरा सवारी के लिए खड़ा था। अगर कोई सवारी मिलेगा तो मैं लेके जाऊँगा बोल के वहाँ पे खड़ा था। तो वहाँ पे क्या हुआ मालूम है, वो जो दूसरा ई rickshaw वाला भाई था, उन्होंने ने आपका वो जो सवारी था उनको लाया, ला के ना वहाँ छोड़ा। छोड़ने के बाद क्या हुआ, वो सवारी और जो rickshaw वाला भाई था उन दोनों के बीच में लड़ाई हो रहा था, झगड़ा हो रहा था, बहुत तेज झगड़ा हो रहा था, बातों का लड़ाई हो रहा था। तो बहुत देर होने के बाद इतना पता चला, वो जो लेडीज़ थी तो उन्होंने क्या किया, उनको किराया नहीं था दिया, तो नहीं दे के चला गया पैदल। और जाते जाते ये बोल रहा था, आप जैसे को ना मुझे सीधा करना आता है और कैसे सीधा किया जाता है मुझे अच्छी तरह मालूम है, ऐसा बोल रहा था। तो ऐसा बोलते हुए वो चला गया पैदल। तो इतना जो है मेरे आंखों के सामने हुआ। होने के बाद ना मैं वो rickshaw वाला भाई को पूछा, भैया क्या हुआ? हम्म, तो उन्होंने बोला, देखिए भैया, वो जिस जगह से आ रहा था ना वहाँ से कोई उनको नहीं ला रहा था। इसका कारण भी है भाई, मुझे, मैं खुद चलाता हूँ rickshaw, तो इसलिए मुझे थोड़ा-थोड़ा मालूम है और मैं बताना चाहता हूँ। और आप लोग भी रास्ते में चलते होंगे तो आप लोगों को भी पता होगा, मैं बता रहा हूँ। देखिए भाई, गाड़ी का जो किराया है ना, ई rickshaw आने के बाद गाड़ी का किराया, खासकर लोकल, लोकल सिटी का अंदर में जो पहले लोग जाते थे, किसी भी गाड़ी में जाते थे भाई, तो उसका किराया जो है ना ज़्यादा लगता था। आज का डेट में ई rickshaw आने का वजह से ना किराया घट गया, यानी कि आने जाने का खर्चा जो है ना आधे से भी कम हो गया। तो इस वजह से कि आधे से कम इसलिए हुआ दोस्तों, हम लोग एक गाड़ी में चार सवारी उठाते तो चालीस रुपये लोकल में, यानी कि उसका डिस्टेंस जो है मैक्सिमम ढाई से तीन किलोमीटर, इसके अंदर हम लोग को लेके जाता है चार सवारी चालीस रुपये। और आगे कभी-कभी बिठा लेता है, आधा रास्ते से मिल जाता है तो पाँच सवारी मिल जाता है, तो उस हिसाब से मान के चलिए तो पचास रुपये। तो शेयरिंग में जाता है, सब शेयर में जाता है। तो मेरा कहने का मतलब है तो एक, एक आदमी का हिस्सा में कितना आया, दस रुपया। तो एक आदमी दस रुपये में अपना मंजिल तक पहुंच रहा है, दस ही रुपये लगता है उनको पहुंचने में। तो इसका एक लिमिटेड डिस्टेंस है भाई। तो इनका लिमिटेड डिस्टेंस क्या है आपका, ढाई से लेके तीन किलोमीटर, इसका बीच में पांच सवारी चार सवारी बैठ के जाता है तो दस रुपये लगता है। कोई कोई सवारी ऐ-, ऐसा है उनको मालूम है, फिर आधे रास्ता से सवारी मिलेगा तो भाई उठाएगा ये rickshaw वाला, तो क्या करता है उठने से पहले ही बोलता है भाई हमको इस जगह पे जाना है, आ, हम पचास रुपये देगा, रास्ता में किसी को मत उठाओ। ठीक है भाई, नहीं उठाएगा तो चला जाता है हम लोग ऐसे। तो कुछ कुछ जगह ऐसा होता है जहाँ पे ना गाड़ी हम लोग तो जाएगा, मान लीजिए पचास रुपये देगा ना तो चला जाएगा, लेकिन आते वक्त सवारी नहीं मिलता भाई। ऐसा कुछ जगह है जहाँ से वापस आते वक्त एक भी सवारी नहीं मिलता रास्ता पे। और उस जगह में ऐसा भी बोल सकते हो वहाँ का जो लोग है तो अपना पर्सनल व्हीकल से जाता होगा, तो इस वजह से वहाँ कम मिलता है सवारी। तो खासकर जो मार्केट है, हॉस्पिटल है, इसका आसपास सवारी ज़्यादा मिलता है। तो इस वजह से ना उस जगह का नाम कोई भी लेता है तो फटक से उठा लेता है, हाँ भैया बैठो। अगर मार्केट जाना होता है, हाँ भाई बैठो, क्योंकि मार्केट से आते वक्त मिलेगा, हॉस्पिटल से आते वक्त मिलेगा। तो ऐसा कुछ जगह है जहाँ से आते वक्त सवारी मिलेगा। हर जो भाई rickshaw चलाते हैं हर एक को मालूम है। तो कुछ कुछ जगह है जहाँ से मिलने का चांस एकदम ना के बराबर है। तो उस जगह पे ना जाना नहीं चाहता है कोई। दस रुपये में तो नहीं जाएगा भाई, बिल्कुल जाना नहीं चाहता। नहीं जाने का कारण भी है भाई, अब वो बंदा दस रुपये देगा, इतना दूर का रास्ता दस रुपये में लेके जाएगा, आते वक्त भी खाली आना पड़ेगा, चार्ज तो गया, आते वक्त भी खाली आना पड़ेगा। लेकिन ये बात जो है ना वो सवारी नहीं समझता है। तो मान लीजिए कोई किसी का घर है या कोई कारण से जा रहा है, कोई काम से जा रहा है, या तो वहाँ उनको रिजर्व लगा होगा, फ़ोन करके बुलाया होगा, भाई हमको लेके जाओ, हमको यहाँ से जाना है। तो जिन्होंने भी बुलाया ना उन्होंने आने जाने का पैसा डबल दिया होगा, इस वजह से वो जा रहा है वो बंदा, ठीक है, तो अच्छी बात है। तो उनका एंड कहाँ है, जहाँ पे वो जा रहा है वहीं तक, यानी कि मेरा कहने का मतलब है जहाँ पे फ़ोन करके जिस बंदे ने बुलाया है उसी लोकेशन पर। मान लीजिए इस बंदे को रिजर्व मिला है, अभी ये मार्केट पे है, ये जाएगा A B C D location में जाएगा, तो ई लोकेशन में तो वो नहीं जाएगा ना। तो मेरा कहने का मतलब डी लोकेशन में जाके वो जगह पे रुकेगा वो, किस लिए? उनका रिजर्व है वहाँ, वहाँ से उनको लाना है। उसके साथ उसका पैसों के मामले में हो, किराए के मामले में हो, सबका बात पहले हो चुका होगा, किसी ना किसी तरह से हो चुका होगा, इस वजह से वो खाली गाड़ी लेके जा रहा है उस जगह पे। किस जगह पे? डी लोकेशन पे जा रहा है। तो रास्ते में कोई मिल गया जो कोई नहीं ले रहा था उनको, तो उनको मिल गया रास्ता में एक सवारी, ऐसा सवारी जो कोई भी गाड़ी मेन रोड से जा रहा है तो उस जगह का नाम बोल रहा था भाई डी लोकेशन में जाना है, तो नहीं ले रहा था, कोई भी नहीं ले रहा था। क्यों? क्योंकि उनको पता है उधर से आते वक्त सवारी नहीं मिलता है, जाते का टाइम में दस रुपये लेके कोई नहीं जाएगा।
तो ऐसा नहीं है गाड़ी नहीं मिलता है सवारी को, वहाँ पे बहुत सारा गाड़ी ऐसे जाता है जो मैं बजाय बताया ना, कोई रिजर्व लेने के लिए जाता है, किसी का घर है, किसी गाड़ी वाला का घर है वहाँ, तो वो भी जा रहा है वो डिग लोकेशन में, या तो वो किराए में चलाता होगा वो भी जा रहा है उसी लोकेशन में। तो किसी न किसी वजह से सवारी को गाड़ी तो भाई मिलता है। तो उस बंदे ने उठा लिया उसको। तो उठाने के बाद बात किस जगह का हुआ, डी लोकेशन का बात हुआ। तो वो rickshaw वाला भाई को भी पता है और सवारी को भी पता है, वहाँ जाएगा दस रुपये लेगा। तो उस rickshaw वाला भाई को भी पता है दस रुपये लेगा। तो वहाँ पे ले जाके रोका दिया, गाड़ी रोक दिया। वहाँ पे मैं भी खड़ा था। तो वहाँ पे रोकने के बाद सवारी क्या बोल रहा था, मुझे ये लोकेशन में जाना है और आगे चलो। तो rickshaw वाला भाई जो है ना वो बोल रहा था नहीं दीदी मुझे नहीं जाना है, क्योंकि सवारी औरत था, सॉरी औरत थी, लेडीज था, लेडीज थी। तो क्या हुआ, तो आगे नहीं जाएगा, इस बात को लेकर झगड़ा हो रहा था दोनों के बीच में। तो मैं भी वहाँ पे खड़ा था, झगड़ा हो रहा था। झगड़ा बहुत देर होने के बाद ने क्या किया, वो लेडीज़ जो है पैसा नहीं दे के चला गया। किराया कितना था, दस रुपया। दस रुपया भाई, ज़्यादा नहीं, दस रुपया। किसका पैसा खा गया वो, वो rickshaw वाला का पैसा खा गया, खा के चला गया। तो मेरा सामने हुआ ये घटना। तो जाने के बाद मैंने वो rickshaw वाला भाई को पूछा भाई क्या हुआ, तो भैया देखिए ऐसा ऐसा बात था, मैं वहाँ से लाया। तो और बोल रहा है और एक किलोमीटर आगे जाना है, यानी कि उनको ये लोकेशन में जाना था। तो क्या किया उन्होंने, बोला नहीं मुझे नहीं जाना आगे, मैं तो यहीं तक, आप यहीं तक बात हुआ था, यहीं पर उतार जाइए। तो महिला ने क्या किया, पैसा नहीं देके ये बोलते हुए जा रहा था, आप जैसे को ना ये rickshaw वालों का मुझे सीधा करना आता है, किस तरह से सीधा किया जाता है मुझे अच्छी तरह मालूम है, बोल के पैसा नहीं दे के चला गया भाई। तो आप ही बताओ, वो लेडीज़ थी, वो जो भी था वो लेडीज़ थी, औरत थी, तो उनके साथ क्या वो मारपीट करेगा दस रुपए के लिए या गाली गलौज करेगा? तो सवारी की इस तरह का सवारी रोड में मिलता है भाई हम लोगों के साथ, मेरे साथ भी मिला है, लेकिन आज जो घटना घटा वो मेरे सामने घटा है। तो इस तरह का सवारी रोड में चलता है, koi koi सवारी ना भाई ऐसा भी होता है। तो मेरा कहने का मतलब है आप खोल के बोलो उस जगह पे जाना है, अब जिसको जाना है वो लेगा आपको। अब वहाँ जाने के बाद और बोलिएगा ना एक किलोमीटर आगे जाने के लिए, कैसे जाएगा? वहाँ उसका काम हो सकता है, उसका घर हो सकता है, वो ये सोच के आया होगा आपको उतार के बच्चे को स्कूल लाने के लिए जाएगा घर से, या तो ये भी हो सकता है वहाँ से उसको पेशेंट लाना है, या तो ये भी हो सकता है उसे उसके आगे वो जाएगा ही नहीं क्योंकि गाड़ी जमा करना है उसको। कुछ भी हो सकता है भाई, आपको ज़रूरत हो सकता है, उसका नहीं हो सकता है। तो ई rickshaw वालों के साथ ना भाई ऐसा मत करो। आप लोग जो भी सवारी गाड़ी में बैठते हो जाते हो ना, थोड़ा इस चीज़ को समझा करो। दस रुपए लेके पूरा शहर नहीं घुमाएगा आप लोग को।
दस रुपये का एक लिमिट है। आप दस रुपये से यहाँ पे उठिएगा और पच्चीस किलोमीटर बाद जाके उतरे उतरेगा, उसके बाद बोलेगा दस ही रुपये किराया है। हाँ, तो ऐसा नहीं होता है, थोड़ा समझा करो आप लोग। और ये घटना घटा मेरे सामने, तो मुझे अच्छा नहीं लगा। तो इस तरह का लोग भी है शहर में, क्या बताऊँ, कुछ लोग है इस तरह का जो गाड़ी में उठने के बाद इस तरह का बातें बोलता है, पैसा नहीं दे के जाता है। दस रुपये आज के डेट में कुछ भी नहीं है। और गाड़ी का जो किराया है ना, जो भी बोलो, जिसने भी बनाया हो इस गाड़ी को, लोगों के भलाई के लिए ही बनाया है। जैसे कि हम चला के, हम चल रहे हैं, मेरा परिवार चल रहा है, इससे सवारी का भी भला हो रहा है। दस रुपए में इधर उधर बहुत सारा जगह पे जा पा रहे हैं वो लोग, और आरामदायक भी है, जल्दी भी पहुंच जाता है थोड़ा। तो इस चीज़ को ना आप लोग भी समझा करो, वो भी किसी ना किसी चीज़ से चलता है दोस्तों। बैटरी हो, बिजली हो, कुछ किसी ना किसी चीज़ तो, तो चलता है। एक्चुअली तो है तो ये बैटरी का, इलेक्ट्रिक गाड़ी मतलब बैटरी का ही गाड़ी है, तो उसमें चार्ज करने के लिए बिजली चाहिए। वो बैटरी जो है उसका जो रेंज है ना, दिन ब दिन घटता रहता है, तो उसको भी तो खरीदना है। आप दस ही रुपये में पूरा शहर घुमाएगा तो खरीदेगा कैसे? दोस्तों यही बोलना था आप लोगों को। तो इस चीज़ को ना आप लोग समझा कीजिए, गाड़ी में उठने से पहले जहाँ जाना है आप लोग को सेम उसी लोकेशन का बात बोलिए। जो पहचानता है वही ले जाएगा, जो नहीं पहचानता है वो नहीं ले जा पाएगा और किराया भी उल्टा सीधा मांगेगा। आपको जिस गाड़ी में ठीक लगे उसी में जाइए। लेकिन मुझे कहना इतना ही था, आपको जिस जगह पे जाना है ना उस जगह का बात बोलिए। ले जाने के बाद ऐसा मत कीजिए दो चार किलोमीटर और अंदर जाना है। आप लोग इसलिए करते हैं इस चीज़ को क्योंकि आप लोगों को उस जगह का गाड़ी नहीं मिलता है बोल के, झूठ बोल के ले जाता है, फिर बाद में जाके बोलते हैं और आगे जाओ, थोड़ा सा ही रास्ता है, थोड़ा पहुंचा दो। ऐसा मत कीजिए, गाड़ी बहुत है, कोई ना कोई तो आपको ले ही जाएगा, लेकिन झूठ बोल के मत बैठिए गाड़ी में, बाद में जाके ऐसा मत झगड़िए। तो आज के लिए इतना ही था दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।